Hello friends, welcome to UPSC wallah। सभी फ्रेंड्स का बहुत बहुत स्वागत है upsc wallah के इस यूट्यूब चैनल पर। तो फ्रेंड्स, बुनियाद सीरीज आपकी स्टार्ट हो चुकी है। आप सभी बहुत ईगरली वेट कर रहे थे कि कब बुनियाद सीरीज स्टार्ट होगी और हम एनसीईआरटी जो है वह UPSC के अकॉर्डिंगली पढ़ना शुरू करेंगे। So not only for UPSC friends, आप बाकी अगर सिविल सर्विसेज एग्जाम्स दे रहे हैं या फिर और भी ऐसे एग्जाम जिसमें जीएस पॉइंट ऑफ व्यू से आपको जरूरत है अपने फंडामेंटल को स्ट्रॉन्ग करने की, सो आप बुनियाद बैच को ज्वाइन कर सकते हैं, देख सकते हैं। हाँ, ये फ्री ऑफ कॉस्ट है। तो कल कुछ बच्चों के जो कमेंट है वह टीम ने शॉर्टलिस्ट किए हैं कि आपको क्या-क्या प्रॉब्लम्स है, आपको क्या हिंदी में प्रॉब्लम है, इंग्लिश में प्रॉब्लम्स है, क्वेश्चन, नोट्स, पीडीएफ, बहुत सारे ऐसे क्वेश्चंस, तो उस पर पहले चर्चा करेंगे, then हम क्लास को स्टार्ट करेंगे। अच्छा, कल आपकी क्लास वन हुई थी तो आज है आपकी polity की क्लास टू। कल हमने समझा था डाइवर्सिटी को, डिस्क्रिमिनेशन को। आज हम बात करेंगे government की और key element of a democratic government. सरकार क्या होती है और सरकार के एक ऐसा देश जो खुद की सरकार को लोकतांत्रिक कहता है, डेमोक्रेटिक कहता है, उसके क्या ऐसे की एलिमेंट या फीचर्स होने चाहिए कि उसके बेस पर हम कह सकते हैं कि वह पर्टिकुलर देश जो है डेमोक्रेटिक तरीके से अपनी government रन कर रहा है। तो आज की क्लास में हम बात करेंगे, आज का बुनियाद आपका, अ, जो है क्लास टू, ठीक है। चलिए, सो देखिए टॉपिक टू बी कवर्ड। आज की क्लास में हम बात करेंगे सबसे फर्स्ट, चूंकि एक इंटरेक्शन चूंकि बच्चों बना रहे तो सबसे पहले थोड़े से आपके डाउट, ऑब्वियस सी बात है कि अगर एक हज़ार कमेंट हुए तो वो सारे डिस्कस करना पॉसिबल नहीं है, बट हाँ कुछ, अ, स्टूडेंट के जो क्वेश्चंस है, आंसर है, उसकी मैं कोशिश जरूर करूंगी। सो रैंडमली हम एक या दो बच्चों के क्वेश्चन आंसर जो है, कमेंट जो है, वह आपसे शेयर करने की कोशिश करें ताकि आपको ये लगे कि आपकी बात भी सुनी जाती है। सो बच्चों कमेंट्स देखेंगे, ठीक है, स्टूडेंट के, एंड then हम बात करेंगे कॉन्स्टिट्यूशन की एंड प्रियम्बल की, चूंकि कल हमारा ये पार्ट रह गया था, और फिर हम बात करेंगे government के टाइप्स की एंड government और इसके टाइप्स की, democratic government की, key element of a democratic government, participation, need to solve conflict, equality and justice. तो ये आज की हमारी क्लास के टॉपिक होंगे। चलिए तो पहला भाग हम शुरू करते हैं और सबसे पहले देखो कमेंट है प्रतीक उपाध्याय का, और इन्होंने कल मैंने आप सभी को क्वेश्चन लिखने के लिए दिया था मेंस का, नंबर ऑफ क्वेश्चंस बच्चों ने, नंबर ऑफ, अ, जो बच्चे हैं उन्होंने आंसर लिखे हैं, बहुत सारे स्टूडेंट, सबके दिखाना, अ, फ्रेंड्स पॉसिबल नहीं है। सबसे पहले मैं आप सभी को ये बता दूं कि आपने इवन कोशिश की, आपने शुरुआत की अपनी आंसर राइटिंग का, दिस इज इंपॉर्टेंट। आप कैसा आंसर लिख रहे हो ये इंपॉर्टेंट नहीं है, शुरुआत करना इंपॉर्टेंट है। जैसे कल भी मैंने अपनी क्लास में आपसे कहा था कि कहीं पर पहुंचने के लिए कहीं से निकलना जरूरी होता है, तो जब आप शुरू करोगे आंसर राइटिंग को करना तभी तो हम सीखेंगे ना। तो आप अगर सोचो कि पहले दिन ही आपको ऐसे क्वेश्चन आंसर मिल जाए कि भाई आपको बारह में से जो बारह मार्क्स है मिल जाए, ये पॉसिबल नहीं है। धीरे धीरे शुरू करो, अपने आप आप देखोगे कि कैसे डे बाय डे आपकी आंसर राइटिंग जो स्किल्स है वह पहले से ठीक होती जा रही है। तो प्रतीक, आपने बहुत, प्रतीक उपाध्याय ने आंसर किया है कि क्या अगर हम एक टर्म यूज करते हैं यूनिटी एंड डाइवर्सिटी, क्या ये इंडिया के लिए फिट बैठता है? तो यहाँ पर कई बच्चों ने आंसर लिखे, ठीक है। तो प्रतीक आपका आंसर बहुत अच्छा है, ठीक तरीके से आपने जो सारी चीजें हैं वह बताया कि किस तरह से अगर हम अपने कल्चरल की बात करें, हिस्टोरिकल की बात करें, तो अलग अलग चीजें हैं, लेकिन फिर भी हम एक हैं, है ना। अब देखो धनराज, आपका कमेंट है, आपने आंसर किया है हिंदी इंग्लिश सबके लिए है, बिकॉज ऑफ ये जो क्लास है आपकी बाइलिंगुअल रहने वाली है, ठीक है। कोशिश करेंगे कि हम अपनी जो क्लास है उसमें दोनों जो आपका हिंदी एंड इंग्लिश दोनों की जो पीपीटीज है वह आपसे शेयर कर सके, डोंट वरी, ठीक है, परेशान नहीं होना है। सो आपने अच्छा लिखा है धनराज, आपने भी अनेकता में एकता शब्द कैसे भारत का वर्णन करता है, और नेहरू की जो पुस्तक है द डिस्कवरी ऑफ इंडिया, इसमें ये जो वर्ड है वह उद्धृत हुआ है, है ना, वेरी गुड। चलिए अब देखते हैं। सो देखो सबसे अच्छा आंसर निधि का है, एक बार देखिएगा निधि सिंह, आपने बहुत अच्छा आंसर लिखा है, बिकॉज ऑफ इन्होंने सबसे लास्ट में पहले उस बात को समझाया है कि कैसे जो यूनिटी एंड डाइवर्सिटी है, और उसके बाद उन चीजों को समझाते हुए कि डिफरेंट डिफरेंट लैंग्वेज है, डिफरेंट हमारे जो रिलीजियस है, कल्चरल प्रैक्टिस है, उसके बाद भी कैसे हम सब एक है, और सबसे लास्ट में आपने कंक्लूड किया है। अच्छा एक और बात आप सभी सुने कि जो आपने, कुछ बच्चे हैं जिन्होंने लास्ट में सीधा आपने कंक्लूजन लिख के कंक्लूजन लिख के फिर आपने लिखा है एक लाइन को, ऐसे नहीं करना है, कंक्लूजन लिखने की इंपॉर्टेंस नहीं होती, ठीक है। तो कंक्लूजन वर्ड मत लिखना सबसे लास्ट में, या तो अगर आपने ब्रैकेट्स किए हैं, ठीक है, ये पॉसिबल है, हो सकता है, है ना, तो आप सबसे लास्ट में बिना कंक्लूजन लिखे भी जो दो लाइंस लिखेंगे वो भी आपकी कंक्लूजन ही माने जाएंगे, क्लियर। तो निधि वेरी गुड। प्रभात, आपने एक रिक्वेस्ट की है कि सब्जेक्ट, सभी सब्जेक्ट की जो सीरीज जो है वह शुरू हो रही है, तो पहले एक सब्जेक्ट को फिनिश किया जाए। सो देखो कई तरीके हो सकते हैं एनसीईआरटी को खत्म करने के, किसी भी सब्जेक्ट को खत्म करने के, आपकी जो अपनी प्रिपरेशन है उसको भी खत्म करने के। तो आप सबके बहुत सारे क्वेश्चंस थे बच्चों, सभी के जवाब देना तो पॉसिबल नहीं है, लेकिन हाँ कुछ बच्चों के जो जवाब है वो मैंने जरूर दिए। इससे आपको आशा में रहना है, उम्मीद में रहना है कि कल आपके भी जो क्वेश्चन है वह देखे जाएंगे। सभी के कॉमेंट्स देखे गए हैं, बट रखे कुछ बच्चों के ही गए हैं, ठीक है। सो ये रैंडमली ही हमने देखा है। अच्छा तो इन्होंने लिखा है, हाँ तो डेफिनेटली हम ऐसा ही करेंगे। तो अभी मैंने polity शुरू किया है और जब तक आपका सारा polity खत्म नहीं हो जाएगा तब तक हम नेक्स्ट सब्जेक्ट शुरू नहीं करेंगे, क्योंकि जब आप एक सब्जेक्ट को पढ़ रहे होते हैं तो आपको क्या है कि उसमें सारी चीजें जो है आप इंटरलिंक करते हैं बच्चों। तो यहाँ पर अगर हम बीच में ज्योग्राफी पढ़ा देंगे तो फिर आप वहां पर थोड़ा सा भटक जाते हैं कि अच्छा ज्योग्राफी में अब आपके दिमाग में जो है वह इंडिया की फिजिकल ज्योग्राफी चलने लगी, हिमालय चलने लगा, उसके जो डाइवर्जन है वो सारी चीजें आने लगी। तो अच्छा यही है कि एक एक सब्जेक्ट को हम कंफर्म करते हैं, ठीक है। हमें चलना भी इसी तरह से था एंड आप बच्चों को बताना था, सुप्रभात का मैसेज हमने देखा। अच्छा क्या लिखा है ये सुधा शर्मा मैम, क्या हम लद्दाख से रजिस्ट्रेशन, अरे रजिस्ट लद्दाख से रजिस्ट्रेशन कीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, कन्याकुमारी से कीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, जहां से रजिस्ट्रेशन करना है कीजिए। हाँ, एक और बड़ा मुद्दा जो था पीडीएफ को लेकर था। सो फ्रेंड्स, एप्लीकेशन पर भी जो बुनियाद बैच है जो कि आप सभी के लिए फ्री ऑफ कॉस्ट, एक बच्चे का मैसेज था कि मैम अच्छा आइए तो केवल डेमो क्लास है, बाकी तो पेड है। अरे पेड नहीं है भाई, बुनियाद और समाधान दोनों ही जो है फ्रेंड्स ये आपको फ्री अवेलेबल है, ठीक है, ऑन यूट्यूब एंड एंड पीडब्ल्यू का जो एप्लीकेशन है उस पर भी। क्लियर? सो देखो पीडीएफ आपको एप्लीकेशन पर ही मिलेगी बुनियाद बैच के नोट्स में। क्लियर हो गया? पीडीएफ का क्लियर हो गया? I hope आपके यही मेन कंसर्न थे बच्चों। अब देखिए polity का जो इंडेक्स, हम मैंने कल भी आपको बताया था कि सारी polity के NCERT, social and political life part one, two and three, लोकतांत्रिक राजनीति पार्ट वन एंड टू, डेमोक्रेटिक आपका जो पॉलिटिक्स है, राजनीतिक सिद्धांत, भारत का संविधान क्लास इलेवन है, क्लास ट्वेल्व समकालीन विश्व राजनीति और स्वतंत्र भारत में राजनीति। सो, कल हमारी जो चर्चा है बच्चों वह डेमोक्र-, डाइवर्सिटी को लेकर हुई थी। हमने समझा कि डाइवर्सिटी क्या है और ये किन आधारों पर होती है, और हमने जाना कि डाइवर्सिटी एंड डिस्क्रिमिनेशन आप कैसे जो भेदभाव है वह करने लगते हैं और उसके पीछे आपके पूर्वाग्रह होते हैं, ठीक है। सो, यहाँ पर आपको याद रखना है कि आज की जो हमारी क्लास है हम government के बारे में समझेंगे, what is government and key element of a democratic government, ठीक है। और नेक्स्ट आपका जो होगा लोकल government एंड एडमिनिस्ट्रेशन। चलिए, तो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट जो टॉपिक्स है वही हम कवर करेंगे। अच्छा, मैं आपको बता दूं कि जो कल की क्लास है उसमें हमने समझा था कि डाइवर्सिटी क्या है, ठीक है। मैं आपका थोड़ा सा कल का क्लास जो है वह एक दो मिनट में बता देती हूँ फ्रेंड्स, थोड़ा सा रिविजन हम कर लेते हैं, ठीक है। तो कल की क्लास में हमने समझा था कि डिफरेंट डिफरेंट चूंकि रिलीजन है, लैंग्वेज है और बहुत सारी ऐसी भाषाएं हैं जिसके चलते हम एक दू-, दूसरे से अलग हो जाते हैं, लेकिन फिर भी हम एक हैं। तो यहाँ पर हमने unity and diversity and Jawaharlal Nehru का जो वो कोट है कि जो भारतीय एकता है वह बाहर से कहीं थोपी हुई नहीं, इम्पोज्ड नहीं है, आउटसाइडेड नहीं है, बल्कि हमारा एक गहरा विश्वास है, एक डीपर बिलीव है, है ना। तो वो क्या हुआ कि आपका डाइवर्सिटी हो गया। लेकिन बच्चों जब हम डाइवर्सिटी की बात करेंगे, ठीक है, डाइवर्सिटी के कई कारण हो सकते हैं और बहुत रीजंस के आधार पर जब आप किसी से क्या करें, आप उस चीज को प्रैक्टिस में लेकर आए, आप ये सोचे कि वो आपसे अलग है और यहां पर आप उससे भेदभाव करना शुरू हो जाते हैं, डिस्क्रिमिनेशन, ठीक है, डिस्क्रिमिनेशन, भेदभाव। और भेदभाव जो है वह कैसे बनता है कि पहले आपके मन में पूर्वाग्रह आ जाते हैं, आपके मन में प्रेजुडिस बन जाती है, ठीक है। अच्छा, एक बच्चे ने लिखा था मैम प्रेजुडिस मतलब हम ये सोच सकते हैं कि ठीक है आपने कोई गलत धारणा बना ली, डेफिनेटली। तो यहाँ पर प्रेजुडिस क्या था कि जो लड़कियां हैं वह एरोप्लेन नहीं चला सकती है ना। तो यहाँ पर आपको याद रखना है कि ये जो आपके गहरे वि-, एक विश्वास होते हैं, आपके जो एक अनरीजनेबल थॉट्स होते हैं, जब ये कन्वर्ट हो जाते हैं, पक्के हो जाते हैं, तब वो आपकी रूढ़ियां बन जाती हैं, तब वो क्या हो जाते हैं, रूढ़िवादी, है ना, स्टेरियोटाइप। एंड रूढ़िवादी भी यहाँ तक आप देख रहे हैं, आपका विश्वास है, एक पक्का विश्वास, एक पक्की धारणा कि लड़के रोते नहीं है ना, लड़के हो, लड़के होकर रोते हो, तो ये क्या था कि आपका स्टीरियोटाइप होना हो गया। लेकिन बच्चों जब हम इसके आधार पर हम क्या करते हैं, भेदभाव कर दें, एजुकेशन से भेदभाव कर दें, लड़के को शिक्षा दें लड़की को ना दें, तो यहाँ पर ये सारी चीजें क्या हो गई। अब जैसे कास्ट सिस्टम में भेदभाव का सबसे बड़ा उदाहरण है ना, तो यहाँ पर पूर्वाग्रह, रूढ़िवादिता एंड डिस्क्रिमिनेशन, तो ये जो है कल सब लिखवाया था, परेशान नहीं होना है कि मैम ने रफ कर दिया। चलो सो शुरू करते हैं। सो कल की क्लास का हमारा बचा हुआ था कॉन्स्टिट्यूशन, संविधान, तो इसे हम सबसे पहले देखते हैं। अच्छा ये देखो कि किसी संविधान में जब हम भारत का संविधान पढ़ेंगे तो फर्स्ट चैप्टर हमें उसमें यही पढ़ना है कि आखिर संविधान क्या है, इसकी आवश्यकता क्या है। और यही बच्चों बेसिक्स की खूबसूरती है। अगर आपने डायरेक्ट लक्ष्मीकांत को उठाया तो वो तो आपको डायरेक्ट आर्टिकल पढ़ाना शुरू कर देगा कि भाई भाग एक में ये है, भाग दो में ये है, इस अनुच्छेद में। लेकिन संविधान क्या है और क्यों इसकी हमें आवश्यकता है, ये चीज हमें समझ में नहीं आती। तो अब यहां हम देखेंगे फ्रेंड्स कि जब हम एक सोसाइटी की बात करते हैं, हम अगर एक समाज की बात करें, सोसाइटी की बात करें, तो इसमें चूंकि डिफरेंट डिफरेंट कम्युनिटी के लोग हैं, और अगर मान लीजिए इसमें अलग-अलग कम्युनिटी के लोग हैं, तो इनके बीच में जरूरी तो नहीं सबके बिलीफ्स एक जैसे हो, सबके विश्वास, धर्म, हर चीज अलग-अलग होगी। तो ऐसे में बच्चों अगर कम्युनिटी के बिलीफ्स अलग है, बहुत सारी कम्युनिटीज है, तो अगर इन्हें एक सोसाइटी में रहना है तो कुछ तो ऐसे नियम बनाने होंगे ना कि सब उसका पालन करें और सब इस चीज को लेकर आश्वस्त रह सके कि हाँ अगर इनका पालन नहीं होगा तो उसके लिए कोर्ट बैठा हुआ है, वो इस चीज को लेकर डिसाइड करेगा, डिसीजन लेगा। तो इवन एक मिनिमम जो कोऑर्डिनेशन है वो सभी के बीच में बना रहे, और एक मिनिमम कोऑर्डिनेशन का काम करता है कुछ ऐसे मूल्य, कुछ ऐसे रूल्स, ठीक है। तो अब देखो यही रूल्स हमने क्या कर लिए, या तो रिटर्न फॉर्म में या अनरिटन फॉर्म में, या तो लिखित या तो अलिखित रूप में समाज में हमने बना लिए, ठीक है। वैसे क्या हो गया, अब हमने जब इन्हें संवैधानिक रूप से इन मूल्यों को, इन कॉन्स्टिट्यूटिव प्रिंसिपल्स को, बुनियादी मूल्यों को लिख लिया, वो हमारा संविधान हो गया। सो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया क्या है, द फंडामेंटल लॉ, रिटर्न और अनरिटन। रिटर्न किसका है एंड अनरिटन किसका है, जैसे कि हम यूके की बात करें, ब्रिटेन की, अनरिटन है, ठीक है। रिटर्न की हम बात करते हैं कि India. That establish the character of a government by defining the basic principle to which society most conform. तो समाज के लिए बुनियादी मूल्य जो है वह बनाने का काम करता है आपका संविधान, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। अब नेक्स्ट देखो कि संविधान जब आप पढ़ते हैं तो आपको सबसे फर्स्ट जो सेंटेंस है वो क्या दिखता है, आप एनसीईआरटीज में भी देखेंगे तो सबसे पहले क्या दिखता है आपको एनसीईआरटी में, जब आप बच्चों एनसीईआरटी पढ़ेंगे, ठीक है, ये क्लास सिक्स का ही एनसीईआरटी है और इसमें आप देखेंगे कि दूसरे तीसरे पेज पर ही आपको यहाँ पर भारत का संविधान और जो प्रियम्बल है वह लिखा हुआ है। सो यहाँ पर देखो कि हमारा जो पहला सेंटेंस, और ये एक ही सेंटेंस है, वो क्या है, भा-, संविधान की प्रस्तावना। सो प्रस्तावना बहुत इंपॉर्टेंट है। आप सभी को पता होगा कि अब तक केवल एक बार इसमें जो संशोधन है वह किया गया है। भारतीय संविधान का दर्शन, भारतीय संविधान की आत्मा इसको कहा जाता है। जो भी हमारे संविधान के दार्शनिक मूल्य है वो सब इसमें लिखे हुए हैं, ठीक है। तो ये हमारा हो गया प्रस्तावना, प्रियम्बल, और इसका बच्चों एक एक वर्ड आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है और UPSC मैनी टाइम्स इससे क्वेश्चन जो है वह पूछ चुकी है। जैसे कि सबसे लास्ट में लिखा हुआ है कि आज हम दृढ़ संकल्प होकर अपनी इस संविधान सभा में, ठीक है, कुछ वर्ड्स अगर हिंदी के हैं, इंग्लिश वाले बच्चों आपको घबराना नहीं है, आप सभी को नोट्स प्रोवाइड किए जा रहे हैं। और मैंने अपनी जो एनसीईआरटी इंपॉर्टेंस वाली क्लास है उसमें आपको बताया भी है कि ऑनलाइन जो सारी पीडीएफ्स है वह कहाँ अवेलेबल है, उसे एक बार उसे पढ़ लीजिए, देख लीजिए, ठीक है, समझ यहाँ लीजिए, अपने शॉर्ट नोट्स बनाइए, उसको रिवाइज कीजिए। यही एक तरीका है आपके फंडामेंटल को स्ट्रॉन्ग करने का, और यही हमारा मोटिव भी है कि बे-, आपके जो बेसिक्स है, आपके जो फंडामेंटल्स है वो बहुत स्ट्रॉन्ग हो जाए। तो बच्चों इसमें लिखा हुआ है कि हम क्या कर रहे हैं, अपने संविधान को अंगीकृत कर रहे हैं, अधिनियमित कर रहे हैं और आत्मार्पित कर रहे हैं। तीन शब्द लिखे हैं, UPSC ने मान लीजिए चार शब्द लिख दिए कि कौन सा इसमें नहीं लिखा है, ठीक है। अब ठीक वैसे ही देखो कि जब हम प्रियम्बल की बात करते हैं, शुरू कहाँ से है, शब्द पढ़ो, हम भारत के लोग। यहां से UPSC ने क्वेश्चन पूछा कि आखिर संविधान में शक्ति का जो स्रोत है वह क्या है, सोर्स क्या है पावर का, हमारे GOVERNMENT को जो शक्तियां दी गई हैं, संविधान में जो बातें लिखी हुई हैं, उनका सोर्स क्या है। उनका सोर्स है ये फर्स्ट वर्ड, हम भारत के लोग, we the people of India, है ना, हम भारत के लोग। कहां से लिया हमने ये वर्ड, कमेंट करके बताना है। आप सभी ने बहुत कमेंट्स किए, काफी पॉजिटिव आपके कमेंट्स रहे बच्चों, ठीक है। तो आप सभी को जो क्लास है वह कॉन्टिन्यूसली देखना है। हाँ, एक और इंपॉर्टेंट बात मैं आप सभी को बता दूं, मंडे टू फ्राइडे, ठीक है, मंडे टू फ्राइडे आपकी ये जो क्लासेस है वह चलेगी। चलिए, so first page of the constitution that present a summary of a rules by which that nation most function is called the preamble. तो अगर हम अपने संविधान के सार की बात करें, समरी की बात करें, ये आपका प्रियम्बल है, प्रस्तावना है, ठीक है। चलिए, सो आगे देखो कि इसमें कौन-कौन से वर्ड है, आप पढ़ेंगे, आपके लिए होमवर्क है। कल सैटरडे एंड परसों संडे, दो दिन आपकी जो क्लास है वह नहीं होगी, ठीक है। अपकमिंग वीक से हम सैटरडे संडे को आपके प्रैक्टिस सेशन रख सकते हैं, हम रिवीजन क्लासेस जो है वह कर सकते हैं, सरप्राइज टेस्ट हो सकते हैं, आंसर राइटिंग कर सकते हैं। तो बेसिकली हर वो तरीका जो है हम जरूर अपनाएंगे जिससे आप सभी को चीजें <clears throat> आसानी से समझ आए, ठीक है। सो यहाँ पर देखो वर्ड देखो, प्रभुता संपन्न, समाजवादी, पंथनिरपेक्ष, लोकतंत्रात्मक गणराज्य, है ना, काफी वर्ड है। और आगे जो आपकी एनसीईआरटीज है, आप, अ, आगे स्टैंडर्ड क्लासेस की, उसमें हर एक वर्ड पर एक एक चैप्टर है। सो हम बहुत विस्तार से पढ़ने वाले हैं, यहाँ केवल एक झलक है। Which of the following word has not been written in the first page of the indian constitution. सबसे पहले तो आपको ये पता चल गया कि first page of the constitution मतलब प्रियम्बल की बात हो रही है। सो, यहाँ पर सोशलिस्ट वर्ड है, सोवरन है, डेमोक्रेटिक है एंड इंडियन वर्ड है। तो कौन सा शब्द जो है वह लिखा हुआ नहीं है। तो जब हम शुरुआत देखते हैं, शुरुआत कहते हैं we the people of India, है ना, we the people of India, लेकिन इंडियन वर्ड नहीं है। इंडियन वर्ड जो है फ्रेंड्स ये नहीं है। फर्स्ट है बिल्कुल है समाजवादी, संप्रभु एंड लोकतंत्रात्मक, तीनों ही जो शब्द है वह इसमें दिए हुए हैं, लेकिन इंडिया जो वर्ड है वह नहीं दिया हुआ है। क्लियर? अच्छा ये देखो कि जब हम संप्रभु की बात करेंगे, संप्रभु का मतलब क्या है? UPSC इसका जो मीन है वह अर्थ जो है वह पूछ चुका है आपसे प्रीलिम्स एग्जाम में। संप्रभु का मतलब होता है कि आप अपने डिसीजंस लेने के लिए आंतरिक और बाहर रूप से पूर्णतः स्वतंत्र है, आप पर किसी भी देश का, किसी भी शक्ति का कोई बाहरी दबाव नहीं है। तो ये होता है संप्रभु होना। चलिए अब आगे देखिए कि कुछ कीवर्ड्स यहाँ पर जो फर्स्ट पेज ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन है यानी प्रियम्बल है उस पर लिखे हुए, इसका आपको सीक्वेंस लगाना। UPSC इस तरह से क्वेश्चन पूछ चुकी है। एक और तरीका जहां से प्रश्न आया है उस पर भी हम डिस्कशन करेंगे। इक्वालिटी, समानता, जस्टिस, लिबर्टी एंड फ्रेटर्निटी, बंधुता। तो अगर आपको इसका करेक्ट सेंटेंस जो सीक्वेंस है वह जमाना है तो क्या होगा? सबसे पहले आप देखेंगे कि जस्टिस है, कितने प्रकार के जस्टिस हैं? तीन प्रकार के जस्टिस हैं, ठीक है। इसके बाद हम देखेंगे कि जस्टिस के बाद आपका जो है वह सेकंड पर क्या आता है? लिबर्टी आता है। कितने तरह की उदारता लिखी हुई है। सो, हर एक वर्ड का आपको ठीक तरीके से पोस्टमार्टम करना है कि इवन इस शब्द की व्याख्या क्या हो सकती है, इसका अर्थ क्या हो सकता है, और साथ ही साथ इन सारे जो शब्द है बच्चों इसके सीक्वेंस जो है वह क्या हो सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि इसका जो हमारा सीक्वेंस बनेगा वह क्या बनेगा कि उदारता है, उसके बाद समानता है, और फिर आपकी सबसे आखिरी में बंधुता या फ्रेटर्निटी लिखा हुआ है, ठीक है। आगे देखो, इसको बहुत डीप से समझने के लिए हम अपकमिंग क्लासेस में देखेंगे स्टैंडर्ड जो आपकी क्लास होगी, और यही एक कारण है कि यहाँ पर मैं इसको यही छोड़ती हूँ, ठीक है। कुछ बच्चों ने लिखा भी था कि मैम डीप स्टडी करवाई। अरे भाई डीप स्टडी तब करवाएंगे जब हम आगे स्टैंडर्ड वाइज चूंकि हम चल रहे हैं ना, तो जब नाइन्थ की क्लास में, इलेवेंथ की क्लास में इतना डीप है कि आप परेशान हो जाओगे, याद नहीं रहेगी चीजें कि एक ही पैराग्राफ में इतनी सारी जो चीजें हैं वह कैसे आ गई, है ना। चलो अब शुरू करते हैं। सो, हमारा नेक्स्ट चैप्टर क्या है? कल हमने डाइवर्सिटी को पढ़ा, डिस्क्रिमिनेशन को भी पढ़ा, ठीक है। अब हम नेक्स्ट देखते हैं government, सरकार। सो, ये जो चैप्टर है वो आपको चार बातें सिखाता है। सबसे पहला कि सरकार आखिर है क्या, दूसरा कि कित अगर सरकार है तो वह कितने स्तर पर होती है, लेवल ऑफ GOVERNMENT. थर्ड है कि कितने टाइप की GOVERNMENT हो सकती है, स्तर में और प्रकार में अंतर होगा, है ना। तो यहाँ पर लेवल ऑफ GOVERNMENT कितने स्तर पर होती है, हायरार्की है या नहीं है। और जब हम टाइप्स की बात करते हैं, अगर हम विभिन्न देशों की बात करें तो यूके में कैसी GOVERNMENT है, अमेरिका में कैसी है, सऊदी अरब में कैसी है, इंडिया में कैसी है, तो ये क्या हो गया बच्चों, टाइप हो गए, है ना। एंड democratic government, और democratic government आपके लिए शब्द ही इंपॉर्टेंट है बच्चों। उसके पीछे कारण है कि इंडिया जो है भारत की अगर हम बात करें, विश्व का सबसे बड़ा लोकतंत्र है। आपने देखा होगा मोदी जी का कई बार इंट्रोडक्शन जो किया जाता है हर जगह कि विश्व के सबसे बड़े लोकतंत्र के प्रधानमंत्री, है ना, ऐसे करके। तो आप देखेंगे कि डेमोक्रेटिक जो government है, ये वर्ड आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अगर आपको इंडिया के सिस्टम को समझना है आपको इन शब्दों से जरूर परिचित होना पड़ेगा। ठीक है, चलो तो हम शुरू करते हैं। सबसे फर्स्ट देखो कि जब हम government की बात करते हैं तो बच्चों government का मतलब होगा, हिंदी वाले हिंदी में नोट्स बना लीजिएगा, है ना, मुझे लगता है कि ये शायद शब्द आप लिख लेंगे बच्चों, government सरकार, है ना, क्या इसके स्तर हैं, क्या इसके प्रकार हैं, और एक लोकतांत्रिक जो सरकार है वह क्या है। मंडे से बच्चों आपको दोनों मीडियम बाइलिंगुअल मिलेगा आपका मैटर, ठीक है, एप्लीकेशन के ऊपर लोकतांत्रिक सरकार। सबसे फर्स्ट देखो, अगर आपसे कहा जाए कि आप एक वर्ड में कॉन्स्टिट्यूशन को डिफाइन कीजिए, अब आगे से आप कर लेंगे कि कुछ बेसिक, कुछ कॉन्स्टिट्यूटिव प्रिंसिपल्स जो होते हैं सोसाइटी के लिए, तो उन्हीं बुनियादी मूल्यों के समूह को हम कॉन्स्टिट्यूशन कहते हैं। ठीक है, और देखो कि जब हम सरकार या government की बात करेंगे, government मतलब क्या? आप कहते हैं कि सरकार ऐसी है वैसी है, लेकिन अगर आपसे वही कोई, आप किसी से पूछ लीजिए कि सरकार कौन, तो सरकार में कौन कौन आएगा। UPSC ने यहाँ से क्वेश्चन पूछा कि मान लीजिए लिख दिया कि भाई आरबीआई, नाबार्ड, ठीक है, एमपी government या फिर पार्लियामेंट, तो इसमें सरकार में क्या आएगा, सीएम, पीएम सारे। तो आपको पता होना चाहिए कि government वर्ड का मतलब क्या है। विस्तार से आगे देखेंगे, अभी आप केवल इतना समझ लिए लीजिए कि government का मतलब होता है बच्चों कि एक ग्रुप ऑफ पीपल का होना, है ना, लोगों के समूह का होना जो कि डिसीजन ले रहे हैं, जिन्हें अथॉरिटी है रूल्स बनाने की। तो ग्रुप ऑफ पीपल, लोगों का समूह जिन्हें क्या है, जिन्हें अथॉरिटी मिली है, चाहे वह किसी तरीके से मिले, तो इनके पास अथॉरिटी है किस चीज के लिए, रूल्स बनाने के लिए, रेगुलेशंस बनाने के लिए, ठीक है, रूल्स एंड रेगुलेशंस के लिए, इनका इम्प्लीमेंट कराने के लिए, इनका इन्फोर्स कराने के लिए इसके पास पावर है। तो ऐसे लोगों का समूह। अब देखिए, ऐसे लोगों का समूह हो सकता है कि लोकतांत्रिक तरीके से चुना गया हो, हो सकता है कि राजा या रानी का शासन हो, मोनार्की हो, वहां पर भी राजा और मंत्री और जो उसकी मंत्री परिषद है वो निर्णय ले रहे हैं। यानी ग्रुप ऑफ पीपल का मतलब ये नहीं हुआ कि केवल डेमोक्रेटिक कंट्री की बात हो रही है, इसका मतलब यह हुआ कि किसी भी देश में, चाहे वह अब जैसे अफगानिस्तान की बात करें तो वहां की सरकार कौन हो गई, है ना। तो यहाँ पे बच्चों आपको याद रखना है कि बस ग्रुप ऑफ पीपल है, इसके पास अथॉरिटी है, अथॉरिटी लेने का क्या प्रकार हो सकता है वो बात का विषय है। रूल्स एंड रेगुलेशंस बनाने के लिए जो लोग हैं वह स्वतंत्र है, तो ग्रुप ऑफ पीपल, और ये क्या कर रहा है बच्चों, लॉ मेकिंग का काम कर रहा है। ठीक है, ये क्या कर रहा है, लॉ मेकिंग का काम कर रहा है। केवल अब ये बताओ कि क्या केवल ये कानून बनाएगा?
क्या केवल कानून बनाना इसका काम है या फिर आगे ये उसे लागू कराने के लिए, उसे इन्फोर्स कराने के लिए भी प्रतिबद्ध है? डेफिनेटली। फॉर एग्जाम्पल अगर हम कहें कि आपको बाइसिकल, आपको जो भी आ, आपकी बाइक है, ठीक है, मोटर गाड़ियां है, वो सभी चलाने के लिए government ने कहा कि आपके पास लाइसेंस होना चाहिए। तो क्या केवल सरकार ने ये रूल बना दिया कि आपके पास लाइसेंस होना चाहिए? लेकिन अगर आपके पास लाइसेंस नहीं है और ट्रैफिक पुलिस अगर आपको पकड़ता है तो फिर आपको क्या हो सकता है? फाइन, है ना? हो नहीं सकता है, डेफिनेटली होगा, है ना। तो यहाँ पर बच्चों वो आपको फाइन करेगा, ठीक है, जेल भेजा जा सकता है। तो यहाँ पर क्या है कि केवल वह लॉ मेकिंग का काम नहीं करेगी, बल्कि उसे लागू कराने के लिए, उसे आप पर, आपसे मनवाने के लिए जो government है वह कार्य कर सकती है। तो लाइसेंस एंड फाइन, ठीक है। इसके अलावा एक और कंडीशन सुनो। अभी हमने पढ़ा कि ग्रुप ऑफ पीपल है जो कि केवल लॉ मेकिंग नहीं करा रही है बल्कि इन्फोर्स भी करा सकती है और उसके लिए लाइक लाइसेंस और उसके लिए फाइन कर देना। एक और व्यवस्था हो सकती कि सरकार है लेकिन लोगों को ऐसा लग रहा है कि जो लोगों को क्या लग रहा है बच्चों कि जो government है अपने ही बनाए हुए जो रूल्स हैं इनको पालन नहीं करवा रही है। अगर ऐसा लगता है तब ये व्यक्ति कहाँ जा सकता है? ये सीधा जाएगा, कोर्ट जाएगा, क्लेम करेगा, ठीक है। तो ये तरीका हो गया एक सरकार का। ये क्या करेगा कि अगर लॉ फॉलो नहीं हो रहा है, मान लीजिए सरकार ने कहा कि भाई हम तो समानता के सिद्धांत पर कार्य करते हैं, है ना, समानता का जो सिद्धांत है किस आर्टिकल में, काफी बच्चों ने कल आंसर दिया, वेरी गुड। तो यहाँ पर देखो बच्चों, अगर आपको मान लीजिए कास्ट, रिलीजन या फिर किसी अन्य आधार पर आपको किसी जॉब में नहीं रखा जाता है, आप क्या कर सकते हैं, सीधा कोर्ट जाकर और ये जो क्लेम है वह कर सकते हैं कि government ने जो रूल्स बनाए उसको फॉलो नहीं किया जा रहा है। सो ये क्या हो गया, एक government और एक government का सिस्टम। अब हम आते हैं सेकंड पर, जिसे हम कहेंगे लेवल ऑफ government, ठीक है। अब हम किस पर आ रहे हैं बच्चों, सेकंड पर। चलिए, आपकी स्लाइड सुरक्षित है, परेशान ना हो। चलिए लेवल ऑफ government देखते हैं अब हम। तो ये देखो, सरकार तो आपने समझ लिया, अब लेकिन जब हम स्तर की बात करेंगे कि government जो है वह कितने स्तर पर हो सकती है, तो आप क्या समझते हैं कि आप सबसे पहले जो टॉप अथॉरिटी है वह किसकी है, सेंट्रल government की है, केंद्र सरकार की है, ठीक है। फर्स्ट पर कौन हो गया बच्चों, केंद्र सरकार। सेकंड आप देखेंगे कि सेकंड जो लेवल है आपकी स्टेट government, एमपी, यूपी, हरियाणा, ठीक है, राज्य स्तर की सरकारें, राज्य स्तर की सरकारें। तो इसमें आपका जो भी स्टेट का काउंसिल है, असेंबली है, ठीक है, जो भी कार्यपालिका है, ये सब आ गए। लेकिन देखो कि आप देखेंगे कि स्वतंत्रता के समय हमारे पास ये दो ही लेवल था, लेकिन उसके बाद जब आपका सेवेंटी थर्ड तिहत्तरवां संविधान संशोधन हुआ, जब पंचायती व्यवस्था एंड बाकी सब आते हैं, तो अब आपका तीसरा जो स्तर है जो कि क्या है बच्चों, स्थानीय सरकार, लोकल GOVERNMENT, ठीक है, लोकल GOVERNMENT. तो क्या हो गया, तीन स्तर हो गया। आप देखेंगे कि एक लोकतंत्रात्मक व्यवस्था में प्रथम स्तर ऊपर से नहीं गिना जाएगा, यहां से गिना जाएगा। लोकतंत्रात्मक व्यवस्था में प्रथम स्तर क्या है, स्थानीय स्तर की सरकारें, ठीक है, स्थानीय स्तर की सरकारें, गांव में गांव आप ग्राम पंचायत की बात करते हैं, शहरों में आप म्युनिसिपैलिटी की बात करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ये क्या हुआ कि तीन स्तर की सरकारें हैं और इनका एक प्रॉपर एक सिस्टम है कि कब कहाँ कौन डिसीजन लिया जाएगा। जैसे कि आप देखते हैं कि तीन तरह की जो लिस्ट है, आप polity में पढ़ते हैं कि विषयों को इन तीनों के बीच में बांटने के लिए एक व्यवस्था की गई है। किस अनुसूची में आप कमेंट करके बताएंगे। यहाँ पर क्या है कि आप देखेंगे कि जो केंद्र सरकार है, कुछ ऐसे विषय है जो कि सेंट्रल लिस्ट, यूनियन लिस्ट का हिस्सा है, जिसमें केवल केंद्र सरकार ही विषय बना सकती है, रूल्स बना सकती है। सेकंड आप देखेंगे कि स्टेट लिस्ट में ऐसे विषयों को रखा गया है जो कि स्टेट GOVERNMENT का है, ठीक है, जैसे कि आप देखेंगे कि जेल की जो व्यवस्था है वह करना। स्थानीय और स्तर की जो हम सरकारों की बात करें, कुछ ऐसे विषय हैं जो कि पंचायतों के हैं, नगर पालिकाओं के हैं, तो उन पर क्या करती है स्थानीय स्तर की जो सरकार है वह बनाएगी, है ना। अब देखो आगे हम देखेंगे कि कंकरेंट लिस्ट होती है एक, कंकरेंट या समवर्ती सूची जिसे हम कहते हैं, और समवर्ती सूची में ऐसे विषयों की बात होती है जिसमें कि केंद्र और राज्य दोनों ही जो सरकारें हैं वह नियम बना सकती है, लेकिन अगर उनके बीच में कोई कंफ्लिक्ट होता है, कोई कॉन्ट्राडिक्टरी लॉ बन जाता है, तब फिर क्या होगा, केंद्र सरकार के जो निर्णय है वह मान्य होंगे। ये क्या हो गया, लेवल ऑफ GOVERNMENT हो गया। लेकिन आपको ये आगे की बात है ना, आगे हम जो अनुसूचियां है वह पढ़ेंगे, इन विषयों का जो विभाजन है वह पढ़ेंगे। अभी फिलहाल आपको सिर्फ इतना समझना है कि लेवल ऑफ GOVERNMENT की जब हम बात करेंगे तो तीन स्तर पर अभी सरकारें हैं, केंद्र, राज्य, स्थानीय। क्लियर है? अब नेक्स्ट हम देखते हैं टाइप ऑफ GOVERNMENT, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करेंगे टाइप ऑफ GOVERNMENT की। चलिए ओके, सो देखो टाइप ऑफ GOVERNMENT में क्या होगा, लेवल समझ में आ गया, GOVERNMENT समझ में आ गया, प्रकार में देखो तो बेसिकली आपको कई तरह की जो सरकार है वह होती है। और यहाँ पर ये जो चैप्टर है आप पे हम यहाँ पर बहुत नहीं फैलेंगे वरना एक ही टॉपिक पढ़ाते रहूंगी। दो तरह की बेसिक, बेसिकली हम सरकारों की बात करते हैं, ठीक है। एक ऐसी सरकार जो कि लोकतांत्रिक हो, एक ऐसी सरकार बच्चों जो कि क्या हो, लोकतांत्रिक हो। सो democracy की डेफिनेशन आई होप आप सभी को पता है। एक ऐसी सरकार, ठीक है, यहाँ पर मोनार्की की बात की गई है, किसकी बात की गई है, राजाशाही, राजतंत्र, ठीक है, जैसे कि ब्रिटेन में, हालांकि ब्रिटेन में अब संवैधानिक राजतंत्र है, कॉन्स्टिट्यूशन ऊपर है, कॉन्स्टिट्यूशन के बाद जो है हालांकि अनरिटन है लेकिन कॉन्स्टिट्यूशन तो है, है ना। तो यहाँ पर क्या है कि राजतंत्र, मोनार्की, तो इन दो को हम आगे समझेंगे। एंड लास्ट हम देखेंगे कि एक डेमोक्रेटिक जो GOVERNMENT है ये क्या होती है। क्लियर? चलिए तो आपको जो अब तक मैंने समझाया, एक क्वेश्चन आपसे पूछ लेते हैं, एक क्वेश्चन पूछ लेते हैं, चूंकि ज्यादा समझाना समझाना आप इंप्लीमेंट भी तो आपको करना आना चाहिए। क्वेश्चन है बच्चों, consider the following statement regarding democracy. लोकतंत्र के बारे में आपको दो स्टेटमेंट दिए हैं। फर्स्ट स्टेटमेंट आपसे कहता है India follow indirect form of government. ध्यान रखना इनडायरेक्ट लिखा हुआ है, ठीक है, हो सकता है कहीं पर केवल डायरेक्ट लिखा हो। Indirect form of democracy, Bharat लोकतंत्र के अप्रत्यक्ष रूप का अनुसरण करता है, मानता है। This form of democracy is found only where parliament form of government prevail. ठीक है, तो यहाँ पर क्या है कि लोकतंत्र का रूप केवल वहीं पाया जाएगा जहां पर संसदीय सरकार हो, पार्लियामेंट्री government हो, केवल वहीं लोकतंत्र होगा। अमेरिका खुद को लोकतंत्र अगर कहता है, वो किस बेस पर कहता है? वहां पार्लियामेंट्री सिस्टम नहीं है, वहां पर क्या है, अध्यक्षात्मक व्यवस्था है ना, प्रेसिडेंशियल। तो यहाँ पर आपको बच्चों इनकरेक्ट स्टेटमेंट बताना है। क्या इनकरेक्ट होगा? देखो फर्स्ट को समझो सबसे पहले। अगर हम लोकतंत्र की बात करें तो democracy के कई रूप हो सकते हैं, ठीक है। तो जब democracy की बात करेंगे बच्चों तो इसके जो टाइप है बेसिकली दो टाइप, ठीक है। एक हो गया डायरेक्ट, लेकिन डायरेक्ट उन देशों में पॉसिबल है जहां पर डायरेक्ट में क्या होता है, लोग खुद लॉ मेकिंग में, विधि निर्माण में भाग ले रहे हैं, ठीक है, ये लॉ मेकिंग हो गया। आप सोचो कि अगर अभी इंडिया की जो पॉपुलेशन है उसके हिसाब से अगर हर एक वो व्यक्ति जो सोच सकता है विधि के बारे में, अगर उससे पूछा जाए, ठीक है, केवल कुछ ही व्यक्तियों से पूछा जाए, तो उसके बाद भी वह प्रक्रिया इतनी लंबी होगी कि एक ही लॉ मेकिंग के लिए दस साल लग जाएंगे। लेकिन यहाँ पर आप देखेंगे कि डायरेक्ट जो है वह इंडिया में पॉसिबल नहीं है, लेकिन फिर भी कुछ देशों में पॉसिबल है। डायरेक्ट के आप देखेंगे कि बेसिकली इसके फोर टूल्स हैं जो आगे की क्लास में आप पढ़ेंगे। फिलहाल जिन बच्चों को बहुत ज्यादा लग रहा है वो यहाँ पर मेरे को कमेंट करके बता दे कि मैम ये फोर एलिमेंट है। अब डायरेक्ट की बात हो गई, अब सेकंड क्या हो गया बच्चों, इनडायरेक्ट। कुछ लोगों को लगता है कि ठीक है क्या शासन करना, सीधे जाके नहीं बैठना मुझे पार्लियामेंट में, तब फिर क्या होगा, तब हम ऐसे हम वोट देकर काम चला लेंगे, ठीक है भाई मैं वोट दे रहा हूं, दे रही हूं, और वोट देने के बाद जो भी चुना जाएगा वो प्रतिनिधि, वो हमारा रिप्रेजेंटेटिव होगा, वो जाकर पार्लियामेंट में, लोकसभा में, राज्यसभा में हमारी बातों को रखेगा। तो यहां पर बच्चों क्या है कि एक तो आपका प्रत्यक्ष रूप हो गया, प्रत्यक्ष में आपकी सीधे भागीदारी हो रही थी कि नहीं लॉ मेकिंग में मेरे से पूछो, मैं यहाँ पर ये आ, इसका संशोधन करना चाहूंगा चाहूंगी, ठीक है, ये हो गया बच्चों। लेकिन जब हम इनडायरेक्ट की बात करेंगे, इनडायरेक्ट में क्या होगा, अप्रत्यक्ष में कि आपने क्या किया, वोट किया, ठीक है, इलेक्शन हुआ, इलेक्शन में आपने वोट किया, वोट के बाद एक जीता, वो क्या हो गया, इलेक्टेड हो गया, और हमने इसे ही कहा हमारा रिप्रेजेंटेटिव, ठीक है, रिप्रेजेंटेटिव कहा बच्चों, प्रतिनिधि कहा। तो हमारी जो व्यवस्था है वह लोकतंत्रात्मक तो है, लेकिन कैसी है बच्चों, प्रतिनिधि है ना, रिप्रेजेंटेटिव सिस्टम हो गया हमारे यहाँ। <clears throat> क्लियर है? तो democracy का हमने कौन सा रूप अपनाया, इनडायरेक्टली। क्या ये बात समझ में आई? नहीं समझ में आई तो एक बार और पढ़िएगा।
सेकंड देखो, <clears throat> सेकंड है दिस फॉर्म ऑफ democracy केवल वहीं पर जहां पर संसदीय सरकार हो। नहीं भाई, ऐसा नहीं है, अमेरिका में भी जो फॉर्म है democracy का अपनाया गया है, भले वहां पर संसदीय सरकार नहीं है, अध्यक्षात्मक व्यवस्था। चूंकि इनकरेक्ट आपको बताना था। क्लियर? आई होप किसी को कंफ्यूजन नहीं होगा। फिर भी आपको लगता है कि मैम नहीं समझ में आया, आप पूछिए, कमेंट में पूछिए, मैं कल बताऊंगी। एक क्वेश्चन जो कि UPSC ने 2020 में पूछा था, प्रश्न एकदम सीधा सा है, एनसीईआरटी से आया है। आप कॉन्स्टिट्यूशनल government, चूंकि government की बात है, हालांकि केवल कॉन्स्टिट्यूशनल government पूछ लिया, संवैधानिक सरकार पूछ लिया। संवैधानिक सरकार से क्या आशय है? ठीक है, घर से क्वेश्चन नहीं लाई हूँ, UPSC क्या है, वरना कहे मैम लेवल टफ बना दो। अरे टफ से क्या होता है, जो UPSC पूछा उसको पढ़ो ना। ठीक है, तो जब हम यहाँ पर संवैधानिक सरकार की बात करेंगे तो इसका आशय क्या है? Government by legislature, popular government, multi party government या फिर लिमिटेड government. अगर हम संवैधानिक सरकार की बात करें, इसका क्या मतलब होता है कि आपने जो कॉन्स्टिट्यूशन बनाया है, ठीक है, आपने जो संविधान बनाया है, इस संविधान में ऐसे रूल्स बनाए हैं कि जिनके आधार पर हमारी जो government है वह फॉर्म्ड होगी, जिनके आधार पर है ना हमारी जो सरकार है वह चुनी जाएगी। तो आपने जो रूल्स बनाए हैं उसी आधार पर तो होगा। आप देखेंगे कि लोकसभा के लिए, राज्यसभा के लिए अलग-अलग कैसे चुनाव की व्यवस्था की गई है, कैसे हम अपने प्रतिनिधियों को चुनेंगे, कहाँ प्रत्यक्ष तरीका है, कहाँ अप्रत्यक्ष तरीका है, राष्ट्रपति कैसे चुना जाएगा, पीएम कैसे चुना जाएगा, स्टेट के जो चीफ मिनिस्टर्स है वह कैसे चुना जाएगा, गवर्नर अगर है तो उसे लोग चुनेंगे या फिर सरकार उसे अपॉइंट करेगी। तो बच्चों ये सारी बातें क्या रूल्स नहीं बना दिए? तो आप रूल्स से हटके तो करोगे नहीं कि व्यवस्था की गई है। आप एक वर्ड पढ़ेंगे, UPSC पूछता है कि पीएम की एक्चुअल कंडीशन क्या है, वह नियुक्त होता है या फिर उसका चुनाव होता है। आप भले चुन रहे हैं, लेकिन आप देखेंगे कि सीधा सा लिखा हुआ है कि राष्ट्रपति प्रधानमंत्री की नियुक्ति करता है। नियुक्त वर्ड है बच्चों, ठीक है, निर्वाचित वर्ड नहीं है, नियुक्त वर्ड है, नियुक्त, याद रखना इस वर्ड को। अब हालांकि वो बात अलग है कि जो बहुमत दल का नेता हो तो उसे ही नियुक्त करेगा, वो बात की बात है, लेकिन पहले की बात यह है कि नियुक्त वर्ड लिखा हुआ है। तो यहां पर देखो कि अब जो है सर उसके बियॉन्ड जाके आप काम नहीं कर सकते, तो ये क्या हो गया, लिमिटेड government, सीमित सरकार है। ठीक है, सीमित क्यों है, सीमित क्यों है बच्चों? क्योंकि इन रूल्स के अकॉर्डिंगली ही सरकार का फॉर्म होगा, दैट्स वाई इसको हम। Next question, which of the following is our function of the government. देखो हर एक टॉपिक के साथ चूंकि मैंने आपको जब बेसिक आपका जो बुनियाद बैच है उससे इंट्रोड्यूस कराया था बच्चों, तब मैंने कहा था कि हिंदी, आपका जो हिंदी इंग्लिश तो ठीक है, आपके जो मेंस एंड प्रीलिम्स के क्वेश्चन है वे हम काफ़ी सारे डिस्कस करेंगे, है ना। तो मैंने कल भी अपनी क्लास में काफ़ी क्वेश्चंस रखे थे, आज भी, क्योंकि बच्चों जब आप सीधा सीधा पढ़ते हो तो समझ में तो आ जाता है, लेकिन हमें उसको इम्प्लीमेंट कैसे करना है वो प्रैक्टिस भी हमारी डेली जरूरी है। सो इसी वजह से हम डेली नोट्स भी बनाएंगे और हम डेली क्वेश्चन सॉल्व भी करेंगे। अब देखो कि इसमें लिखा हुआ फंक्शन क्या है government के। government ने तो हमने समझ लिया कि सरकार क्या है, एक ग्रुप ऑफ पीपल जिनके पास अथॉरिटी होती है लॉ मेकिंग की, इन्फोर्स करा सकते हैं। यहाँ पर चार सेंटेंस लिखे हैं, आपको बताना है करेक्ट कौन सा है। हिंदी वाले हिंदी पढ़ लीजिए, इंग्लिश वाले पढ़, इंग्लिश पढ़ लीजिए। Government make the decision and get thing done, निर्णय लेगी, काम करवाएगी। Government protect the boundary of the country, maintain peacefully relation with the other country, सीमाओं की रक्षा करना, शांतिपूर्ण संबंध बनाए रखना जिम्मेदारी है। government की अगर हम बात करें तो जो भी डिस्प्यूट है, इंटरप्ट है, लीगल केसेस है, इनमें काम करेगी, ठीक है, न्याय निर्णय करेगी और ये इंश्योर करेगी कि फूड सिक्योरिटी जो है एंड गुड हेल्थ जो है ये सुविधाएं मिलती रहे, ठीक है, अच्छी स्वास्थ्य सुविधाएं मिलती रहे। इसका आंसर क्या होगा? होगा इसका आंसर कुछ क्वेश्चंस आपके लिए छोड़ दें, है ना, चलो आगे भी पढ़ेंगे क्योंकि हम, चलिए अब हम आगे चलते हैं। तो यहाँ पर बच्चों हमने बात की अब तक की जो government है वह क्या है, ठीक है, लेवल ऑफ government क्या है। अब थोड़ा सा हम इसको एक्सप्लेन भी करते हैं। चलो फर्स्ट फर्स्ट हमने देखा कि जो government है, एक बार हम फिर से इसको रिवीजन जो है वह कर लेते हैं, चूंकि अभी तक मैंने आपको नोट्स बनवाए। government का मतलब क्या है? अ सिस्टम ऑफ, और एक या तो ऐसी व्यवस्था या ऐसे लोगों का समूह जिनके द्वारा, जिनको अथॉरिटी होगी किसकी, गवर्न करने की, शासन करने की। तो इसमें देखो बेसिकली अगर आप बच्चों कीवर्ड निकालेंगे, कीवर्ड निकालेंगे ना तो आपको बहुत अच्छे से याद रहेगा। अब देखो मैं इस डेफिनेशन में से कीवर्ड निकालती हूँ, ठीक है, आपको याद रखना है इस चीज को। A government is a system, या तो सिस्टम या फिर ग्रुप ऑफ पीपल जिसके पास अथॉरिटी हो किसकी, शासन करने की, किसी देश या राज्य को चलाने की, ठीक है। तो यहाँ पर इसकी जो अगर हम शुरुआत करें कि इसकी जो प्राथमिक जिम्मेदारियां होंगी वह क्या होंगी, पॉलिसी बनाना, ठीक है, पूरी इंटायर सोसाइटी के लिए। कई तरह की government हो सकती है, जैसे कि हमने डेमोक्रेटिक बात कर ली, मोनार्की बात कर ली, ठीक है, इस तरह की जो government है, डिक्टेटरशिप, तानाशाही हो सकती है। चलिए अब देखो what is government, government हमारा हो गया एक पॉलिटिकल यूनिट हम कह सकते हैं, ठीक है, the ruling power in the political society. तो यहाँ पर ये आपको एकदम यहाँ पे भी याद रखना है, एक पॉलिटिकल यूनिट हो सकती है जिसके पास अथॉरिटी है, governing authority of a political unit. Keywords जरूर याद रखो बच्चों। आगे देखो लेवल ऑफ government की जब हम बात करते हैं कि देखो चूंकि अगर हम केवल केंद्र सरकार की बात करें कि एक गांव में या किसी एक पर्टिकुलर शहर में पानी की जरूरत है या बिजली की जरूरत है या कोई अन्य जरूरत है, तो आपको लगता है कि केवल केंद्र सरकार जो है वह सीधा जाके वहां पर रोड बनवाने का काम करेगी। तो इसके लिए बच्चों एक हायरार्की डेवलप की गई है, इसके लिए एक स्तर बनाए हुए हैं कि हमने हमारी प्रशासनिक जो हमारी राजनीतिक सुविधा है उसके आधार पर हमने जो आपने देखा होगा कि भाई कितने जो स्टेट हैं उन सब स्टेट एंड यूटीज में डिवाइड किया गया है ना, अब तो जम्मू कश्मीर लद्दाख को भी यूटी बना दिया गया। तो यहाँ पर आप देखते हैं कि किस तरह से एक स्तर बनाया जाता है कि काम जो है वह सुचारू रूप से चलता रहे, हर एक जगह निर्णय लिए जाए, वहाँ की परिस्थितियों को देखते हुए ले जाए लिए जाए। तो यहाँ पर हम क्या कहेंगे कि टाइप ऑफ मतलब लेवल ऑफ government जो होना है वह काफी जरूरी है, ठीक है। तो हम यहाँ पर क्या कर रहे हैं कि डिसीजन मेकिंग प्रोसेस को हमने कई भागों में बांटा और यहाँ पर हम देखेंगे कि नेशनल लेवल होगा तो जो हमारी नेशनल लेवल राष्ट्रीय स्तर की सरकार होगी उसके मुख्य काम क्या होंगे, राज्य स्तर की जो सरकार होगी उसके क्या काम होंगे, और जो लोकल लेवल पर होगी स्थानीय government है वो उसके क्या काम होंगे, ठीक है। तो जब हम देखो बच्चों नेशनल लेवल की बात करेंगे, नेशनल लेवल के क्या काम होंगे कि जैसे टैक्सेशन, कर की व्यवस्था करना, रक्षा की व्यवस्था करना, जो भी हमारे आईआर इश्यूज है उसको देखना, जो भी हमारा ट्रेड है, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार है उसको देखना। तो मुख्य मुद्दे जो है ये इशू कौन करेगा, तो ये इस, इस, अगर इससे संबंधित इश्यूज है तो इसके लिए हमारे पास राष्ट्रीय स्तर की सरकारें हैं। आईआर का मुद्दा लोकल लेवल या स्टेट government नहीं देखेगी। क्लियर। सेकंड पर देखो, जब हम स्टेट लेवल की बात करते हैं तो जैसे किसी पर्टिकुलर स्टेट की या यूटी की government है तो यहाँ पर क्या हो गया बच्चों, हमने स्टेट लेवल कहा। और यहाँ पर जैसे हम पुलिस फोर्स की बात करें, एजुकेशन एंड रोड लॉ। अब देखो UPSC ने पुलिस एंड एजुकेशन को पूछा कि अगर हम पुलिस व्यवस्था और शिक्षा की बात करें ये किसका विषय है, क्या ये सेंट्रल का विषय है या राज्य का विषय है? डेफिनेटली स्टेट लेवल, ठीक है। नेक्स्ट देखो बच्चों लोकल लेवल। तो लोकल लेवल की जब हम बात करेंगे जैसे कि panchayat in rural rural areas and municipal corporation, ठीक है, म्युनिसिपैलिटीज एंड नगर पंचायत इन अर्बन एरियाज। तो यहाँ पर जो लोकल government है वो काम कर रही है अपना, वहां पर बिजली, पानी, साफ सफाई, बाकी व्यवस्थाओं का। तो यहाँ पर कई स्तर की सरकार हो गई। अब देखो नेक्स्ट देखेंगे कि लॉ एंड government, जैसे कि शुरू में बताया मैंने आपको, government का काम होता है लॉ मेकिंग करना और उसको इन्फोर्स कराना। ठीक वही बात यहाँ पर की गई है कि a rule of conduct establish and enforce by the authority, legislation और custom of a given community, state और अ नेशन। तो यहाँ पर देखो इज कॉल्ड लॉ कि अगर आपने किसी पर्टिकुलर, किसी देश, किसी राज्य, किसी पर्टिकुलर एक एरिया के लिए आपने लॉ मेकिंग कर दिया, ये मेन काम होगा, ठीक है, government का। और यहाँ पर रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या है, it is both the responsibility of the government and the citizen to uphold the integrity of law. और अगर हम चाहते हैं कि कानूनों की जो इंटीग्रिटी है, जो लॉ बन रहे हैं, ठीक है, उनकी एक व्यवस्था ठीक से बनी रहे, तो वो जिम्मेदारी केवल सरकार की नहीं है, नागरिकों की भी उतनी ही जिम्मेदारी होती है कि अगर आपको हेलमेट वेयर करने के लिए कहा गया है, अगर आपको लाइसेंस रखने के लिए कहा गया है, अगर आपको सीट बेल्ट लगाने के लिए कहा गया है, आप उस चीज़ को माने, ठीक है। अगर आपसे कहा जा रहा है कि जो टैक्स है वह आप थर्टी फर्स्ट सितंबर तक भर दें, आपका जो इनकम टैक्स है ना, तो ये सारे लोग क्या हैं, तो ये government ने बनाया, लेकिन जिम्मेदारी यहाँ पर दोनों की होती है। चलो अब हम आगे देखते हैं एक क्वेश्चन जो कि आपका जुड़ा हुआ है इसी से।
तो यहाँ पर consider the following statement with reference to law and government. ठीक है, थोड़ी सी बात हमने समझ ली, बाकी हम क्वेश्चन से समझ लेते हैं। दो स्टेटमेंट है बच्चों। फर्स्ट है government has power to make the decision as well as power to enforce its decision. सरकार के पास निर्णय लेने की शक्ति के साथ साथ लागू कराने की भी शक्ति है। समझ ही गए होंगे आप, समझ गए ना कि जैसे मैंने आपको लाइसेंस का उदाहरण दिया, अगर आप लाइसेंस नहीं रखते हैं आप पर फाइन लगाया जा सकता है, तो इन्फोर्स भी तो करा रही है। If a person feel for example that were not hired for a job because of their religion or caste, he and she may approach the government and claim that the law is not being followed. आपको यहाँ पे करेक्ट बताना है। अगर किसी पर्सन को, किसी को ऐसा फील होता है फॉर एग्जाम्पल कि उसे एक पर्टिकुलर कास्ट या कम्युनिटी या रिलीजन का होने की वजह से जॉब में हायर नहीं किया गया है, तो वो कहाँ जा सकता है? government के पास जा सकता है। government के पास जाएगा कि कोर्ट जाएगा? तो यहाँ पर बच्चों लॉ बनाने की तो जिम्मेदारी जो है वह सरकार को दी गई है, लेकिन अगर उस लॉ का जो रेगुलेशन है, इम्प्लीमेंटेशन है, नहीं होता है, रूल्स जो बनाएगा उसका वायलेशन होता है, तो उसके लिए हमारे पास हमारी न्यायपालिका है। ठीक है, हमारा क्या है, पूरा जुडिशरी सिस्टम है, कोर्ट है। तो कोर्ट इसकी व्यवस्था करेगा कि भाई अगर आपने इक्वालिटी की बात की है तो आपको क्या करना है, किसी भी कास्ट, कम्युनिटी या फिर सेक्सुअल के आधार पर आप उसे बाहर नहीं कर सकते, तो ये government का काम नहीं होगा, ये जुडिशरी का काम है। सो सेकंड रॉन्ग है, फर्स्ट बिल्कुल सही है, क्योंकि आपसे बच्चों करेक्ट पूछा है। क्लियर हुआ? क्लियर हुआ आप सभी को? चलिए अब हम टाइप ऑफ government की बात करते हैं, है ना। टाइप ऑफ government पहले मैं आपको समझा देती हूँ। तो टाइप ऑफ government में बेसिकली यहाँ पर हम दो बातें कर रहे हैं, एक तो आपकी जो लोकतांत्रिक व्यवस्था है, democracy है, ठीक है, और दूसरा है आपका मोनार्की व्यवस्था यानी राजतंत्रात्मक व्यवस्था। तो बच्चों देखो कि जब हमारा जो रास्ता है वह इलेक्शन प्रोसेस से गुजरता है, ठीक है, वोट प्रोसेस से गुजरता है, और फिर इसके बाद जब हम इलेक्टेड होते हैं या हम किसी को चुनते हैं, तो ये जो आपका इंटायर प्रोसेस है ये आपका एक डेमोक्रेटिक कंट्री होने का एक ऐसे देश का प्रमाण है। ठीक है, तो आपके पास क्या होना चाहिए, एक लोकतांत्रिक देश होने की शर्त क्या है? मान लीजिए आपसे पूछा जाए कि क्या ऐसा है कि एक लोकतांत्रिक देश होने की प्रतिबद्धताएं हैं या फिर शर्तें हैं, तो वहां पर नियमित चुनाव होने चाहिए, लोगों को वोट देने का अधिकार होना चाहिए। अब जो वोटिंग राइट है वह कैसा होना चाहिए, आगे हम पढ़ेंगे कि एक निश्चित आयु पा लेने के बाद, जैसे जिसे कि हम सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार कहते हैं, और यहाँ पर upsc ने क्वेश्चन पूछा कि सार्वभौमिक वयस्क मत, अगर हम वोट देने के अधिकार की बात करें, राइट टू वोट, ये आपका कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है या फिर ये जो राइट है आपका लीगल राइट है? ठीक है, बताइएगा एक बार कमेंट करके। आप सभी बच्चों को अपने आप मतलब समझ में आएगा कितने बच्चों के अलग-अलग कमेंट हो सकते हैं।
इसका आंसर मैं आगे दूंगी आपको बाकी क्लासेस में। सो देखो, लोकतांत्रिक की जब हम बात करेंगे, एक democratic government में इलेक्शन होगा, चुनाव होगा, वोट दिया जाएगा, लोग जो है वह इलेक्टेड होंगे, यानी लोगों के पास अपने, एक सिंपल अगर हम भाषा में कहें तो लोगों के पास, देखो समझाना मेरा काम है, प्लीज अपने अपने वर्ड्स में लिखिएगा बच्चों, लोगों के पास नेता चुनने की शक्ति होगी। ठीक है, लोगों के पास क्या होगी बच्चों, नेता को चुनने की पावर होगी, शक्ति होगी, पावर होगी। तो ये हम एक लोकतांत्रिक देश इसको कह सकते हैं, democracy ये है। साथ ही आपको इसमें दो बातें और याद रखना है कि अगर मान लो कोई एक कंट्री जो है वह डेमोक्रेटिक है, ठीक है, लोकतांत्रिक देश है, तो यहाँ पर बच्चों जो government बनेगी ना, जो ये नेता होगा, जो ये government होगी ना, इसके बाद में आप, इसके बारे में आपको दो बातें याद रखनी है। फर्स्ट तो है कि बच्चों ये अपने जो भी एक्शन है उसको एक्सप्लेन करना पड़ेगा इसे, है ना, एक्सप्लेन इट्स एक्शन। आपको आधार बताना होगा कि मान लीजिए बिजली बिल जो है आपने दस रुपए यूनिट चल रहा था, आपने इसे पचास रुपए या सौ रुपए यूनिट कर दिया, तो यहां पर बच्चों आपको एक्सप्लेन करना होगा क्योंकि लोगों ने आपको चुना है, आप अकाउंटेबल हैं। तो नीतियां अगर बन रही हैं, लोग उससे प्रभावित हो रहे हैं, वो बोलने के लिए स्वतंत्र हैं, और यहाँ पर आपको बताना होगा अगर democracy है, democratic government है, तो यहाँ पर बच्चों क्या होगा, आपको बताना होगा कि आखिर हमने ऐसा क्यों किया, आधार इसका क्या था, तो आपको अपने एक्शन को एक्सप्लेन करना होगा, ये democracy है। एंड नेक्स्ट देखो कि अगर जो है एक तो आधार बताना होगा और दूसरा है कि आपको डिफेंड करना होगा। ठीक है, आपको क्या करना होगा बच्चों, आपको सफाई भी देनी होगी कि हमने ये पर्टिकुलर जो डिसीजन है वो इस कारण लिया था। डिफेंड इट्स एक्शंस, डिफेंड, एक को समझ लो, मोनार्की अपने आप समझ में आ जाएगी। तो इसमें क्या है कि आपने अगर बिजली बिल बढ़ाया था तो आपने आधार बताया और आगे भी अब उसकी सफाई भी दी कि हमने ऐसा इसलिए किया था। ठीक है, अब देखो तो ये तो हो गया बच्चों डेमोक्रेटिक। आगे जब हम यहाँ पर मोनार्की की बात करेंगे, राजतंत्र, तो आप ये बताओ कि रा-, अगर राजा है, ठीक है, अगर राजा है उसने डिसीजन दे लिया कि इस, ये जो व्यक्ति है इसको मृत्युदंड दिया जाए, ना तो वो आपको एक्सप्लेन करेगा और ना ही वो खुद को डिफेंड करेगा, भाई वो राजा है। ठीक है, तो यहां पर आप देखेंगे कि जहां पर राजाशाही व्यवस्था है, जरूरी नहीं है कि वो अपने, वो चाहेगा तो कर सकता है, अदरवाइज उसके लिए बिल्कुल भी जरूरी नहीं है। तो मोनार्की में ये जो दो कंडीशंस हैं ये लागू नहीं होंगी। एक को समझ लिया, एक से ही हमने दूसरे को समझ लिया कि जब हम मोनार्की की बात करेंगे, फिर से ध्यान सुनो कि मोनार्की में चूंकि राजा और रानी जो भी है, जिसका भी शासन है, वो अपने निर्णयों को लोगों से अप्रूव करवाने के लिए बाध्य नहीं है, ना ही वह अकाउंटेबल है, ना ही आपके लिए वह जवाबदेह है कि वह अपने डिसीजन को आपसे डिफेंड करता फिरे, है ना। तो यहाँ पर क्या उसके पास शक्ति है और एक जो पावरफुल है वो कुछ भी कर सकता है।
एक शक्तिशाली जो व्यक्ति है उसको सब कुछ माफ होता है, ठीक है, लेकिन जो कमजोर है उसको माफ नहीं होता। तो यहाँ से, यहाँ से आपको याद रखना है कि अगर राजतंत्र है, राजा आपको अपनी सफाई देने के लिए बाध्य नहीं है और ना आप उसको कर पाओगे। लेकिन यहाँ पर लोकतांत्रिक अगर democracy है तो ऐसा नहीं है, क्योंकि democracy की डेफिनेशन क्या है? To the people, for the people, by the people. अगर आप खुद को डेमोक्रेटिक कंट्री कह रहे हो, आपको लोगों की बात सुननी पड़ेगी, क्योंकि फाइनली आप अगर government बने हो, आपके पास लॉ मेकिंग की जो अथॉरिटी है किसने दी है? लोगों ने दी है। डेफिनेटली स्क्रीनशॉट ले लो इसका, ठीक है, लिख लेना इसको। क्लियर है? दो बातें और बच्चों हम समझते हैं। एक तो है आपका democratic government, ठीक है, एंड सफरेज मूवमेंट। दो बातें हम समझते हैं। चलो उसके पहले एक क्वेश्चन हम देख लेते हैं। अब जो मैंने आपको समझाया, मुझे लगता है उसके आधार पर आप इस क्वेश्चन को बहुत अच्छे से कनेक्ट करते हो। पढ़ो जरा एक बार, भले ही वीडियो डायरेक्ट अपलोड मिल जाएगा, लाइव कुछ दिन बाद मिलेगा, लेकिन एक आदत डालो कि हाँ पहले क्वेश्चन देख लो। With reference to the power of government in democracy, दो सेंटेंस है। फर्स्ट आपसे कहता है कि लोकतंत्र में सरकार के पास निर्णय लेने की शक्ति है और संसद के द्वारा कानून को लागू कराने की शक्ति है। ठीक है, government has the power to make decision and enforce law is given by parliament. In a democracy once elected the government don't have to explain its action and defend its decision to the people. लोकतंत्र में जो चुनी हुई सरकार है, कार्यों की व्याख्या करने और लोगों को निर्णय के बचाव करने की आवश्यकता नहीं होती। ठीक है, चलो मैं इसको क्वेश्चन नंबर आंसर दे देती हूँ, क्वेश्चन नंबर दे देती हूँ, क्वेश्चन नंबर टू। ठीक है, I hope आप समझ गए होंगे इसका क्या आंसर है, कमेंट कीजिएगा। ये भी पढ़ लेना प्लीज, आपके लिए लिखा है, क्या लिखा है, इनकरेक्ट बताना है। चलो आगे चलते हैं। दो बातें और समझेंगे हम अपने इस चैप्टर में। एक तो है कि रिप्रेजेंटेटिव democracy क्या होती है एंड वुमेन सफरेज जो है वह क्या है। ठीक है, दो बातें और बच्चों हम समझते हैं। देखो सबसे पहले हम बात करेंगे रिप्रेजेंटेटिव democracy, एक बार इसको पढ़ लो फिर हम चलते हैं। Democracy, representative democracy, the type of democracy in which the citizen delegate authority to their elected representative, कि हमने जो अथॉरिटी है वह डेलीगेट कर दी है उसको जिसे हमने चुना है। ये आपका सीधा सीधा क्या हो गया, रिप्रेजेंटेटिव democracy की बात हो गई। चलो तो यहाँ पर थोड़ी सी जो चर्चा है democracy की हो जाए, ठीक है, फिर उसके बाद बताती हूँ democratic government. Democratic government सबसे फर्स्ट देखो, democratic government की जब हम बच्चों बात करेंगे तो सबसे फर्स्ट इसमें क्या होना चाहिए, पार्टिसिपेशन, भागीदारी। अगर भागीदारी नहीं है, राजा रानी को चुनने में आपकी भागीदारी नहीं है, तो वहां पर क्या आप डेमोक्रेटिक कंट्री कहेंगे? नहीं कहेंगे, है ना। तो बच्चों सबसे पहले क्या होना चाहिए? भागीदारी होनी चाहिए। फिर सेकंड देखो कि जब हम पार्टिसिपेशन की बात करेंगे तो ये पार्टिसिपेशन दो तरीके से हो सकता है। एक तो आपका हो सकता है प्रत्यक्ष, डायरेक्ट, जैसे कि स्विट्जरलैंड जैसे देशों में, और एक हो सकता है अप्रत्यक्ष, कि हमें खुद नेता नहीं बनना है लेकिन हम बनाएंगे जरूर, ठीक है, अप्रत्यक्ष, इनडायरेक्ट। आफ्टर ऑल आपने चाहे प्रत्यक्ष रूप से चुना हो, अप्रत्यक्ष रूप से चुना हो, आपने किसी को तो चुना है ना। तो अगर आपने मान लीजिए इस ए को आपने इलेक्ट किया है, सिलेक्ट किया है बच्चों, तो ये यहाँ पर डायरेक्ट हो रहा है और यहाँ पर इनडायरेक्ट हो रहा है। तो यहाँ पर क्या हो गया कि हमने डेमोक्रेटिक के किस फॉर्म को अपनाया है? इनडायरेक्ट रिप्रेजेंटेटिव फॉर्म को। क्लियर है? क्लियर है आप सभी को? चलिए साथ ही देखो कि अब हमने इनडायरेक्ट तरीके से जिसको चुन लिया है, ठीक है, इनडायरेक्ट तरीके से हमने जिसे चुन लिया है रिप्रेजेंटेटिव्स, रिप्रेजेंटेटिव्स, ठीक है। अब ये हमारे लिए क्या काम करने वाले हैं? लॉ मेकिंग का काम करने वाले हैं, विधि निर्माण का काम करने वाले हैं, ठीक है, कानून बनाएंगे। ये कानून बनाने का जो काम है ये हमारे प्रतिनिधि जो कि अप्रत्यक्ष रूप से चुने गए हैं, अप्रत्यक्ष प्रतिनिधि, ठीक है, अप्रत्यक्ष जो प्रतिनिधि चुने गए हैं बच्चों, ये हमारे लिए लॉ मेकिंग का काम कर रहे हैं। अब आगे देखो कि हमने जो वोट दिया था वो किस आधार पर था। आप देखेंगे कि पहले हमारी जो वोट की आयु है वह कितनी थी, ये आपको बताना है कि पहले अगर हमारी आयु जो है, पहले हम अगर 21 साल के हो जाते थे, 21 ईयर, तब हम क्या कर सकते थे? वोट दे सकते थे। लेकिन फिर एक संविधान संशोधन होता है, कॉन्स्टिट्यूशन में एक अमेंडमेंट होता है, संशोधन होता है, ये आप बताएंगे, ठीक है। चीजें आपके लिए इसलिए छोड़ रही हूँ बच्चों क्योंकि ये आगे हम पढ़ेंगे, लेकिन आपको ये चीजें याद होंगी जिन्होंने पहले पढ़ लिया है, ठीक है। जिन्होंने नहीं पढ़ा है वो कमेंट पढ़ेंगे, क्योंकि कमेंट पढ़ने में काफी बच्चों को मजा आता होगा, क्लास देखे ना देखे, चलो कमेंट देख कर आते हैं, है ना, किस टीचर के लिए क्या किया है, कितने नंबर दिए हैं। सो यहाँ पर देखो कि हम जब 21 ईयर की बात करते हैं, फिर एक समय बाद लगा कि नहीं भाई, अब जो 18 प्लस है ये युवा इतना सक्षम है कि अब ये खुद तो नहीं शासन कर सकता लेकिन अपने रिप्रेजेंटेटिव्स को जरूर चुन सकता है। सो हमने यहाँ पर 18 वर्ष कर दिए और एक उम्र के आधार पर एक निश्चित आयु पाने के बाद जब आप वोट कर सकते हैं, इस व्यवस्था को हम क्या कहेंगे? सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार। इंपॉर्टेंट वर्ड है, ठीक है, इंपॉर्टेंट वर्ड है, याद रखिएगा।
यूनिवर्सल एडल्ट सफरेज या फ्रेंचाइज, यूनिवर्सल एडल्ट सफरेज। तो सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार यानी एक निश्चित आयु पाने के बाद आप वोट कर सकते हैं। व्यस्त मत लिख लेना, इट्स वयस्क, ठीक है, वयस्क मताधिकार। क्लियर? क्लियर है? ठीक है। अब एक बात और सुनो, गांधी जी का एक कोट इससे जुड़ता है। गांधी जी को इस बात से बड़ी आपत्ति थी, मैं ये बात बर्दाश्त नहीं कर सकता कि जिसके पास धन संपदा है, जिसके पास वेल्थ है, पावर है, एजुकेशन है, वो वोट दे और जो गरीब है, ईमानदार है, वो वोट ना दे। तो सार्व देखो यूनिटी इन डाइवर्सिटी के बारे में नेहरू कह रहे थे, ठीक है, और यहाँ पर जब हम सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार की बात करेंगे तो यहाँ पर गांधी जी का क्या मानना है, मैं यह बात बर्दाश्त नहीं कर सकता कि एक व्यक्ति जिसके पास धन संपदा संसाधन नहीं है, जो गरीब है, वो वोट ना दे सकता हो, उसको भी वोट देने का अधिकार है, अपने लिए सरकार चुनने का अधिकार है। तो सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार के आधार पर जब भी आपको कभी ऐसे राइटिंग या फिर आप क्वेश्चन लिख रहे हैं तो आप उसके आंसर में गांधी जी का जो कोट है बच्चों वह लिख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हमने democratic government को सुना, क्लियर है democratic government आखिर क्या होती है। सो यहाँ पर देखो कुछ इंपॉर्टेंट बातें एक बार फिर से सुन लो कि भागीदारी होगी, लेकिन हमारे यहाँ क्या है, अप्रत्यक्ष तरीके से है। ये जो रिप्रेजेंटेटिव्स थे बच्चों कानून बनाएंगे और हमने जो वोट है वह कैसे किया, सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार, मताधिकार के आधार पर किया, ठीक है। यूनिवर्सल एडल्ट सफरेज 21 ईयर से 18 साल हो गया, संशोधन मुझे आप बता दीजिएगा। अब एक बात सोचो कि आप, आपने कभी ऐसा सोचा है कि जब हम वर्ल्ड लेवल पर बात करेंगे तो विश्व में चूंकि महिलाओं को अधिकार काफी बाद में मिले, इवन जब आप ये सोचेंगे कि आज जिन्हें आप डेवलप्ड कंट्रीज कहते हैं, अमेरिका है, यूके है, स्पेशली दो कंट्रीज को आप ज्यादा सुनते होंगे और दो आपको शब्द अगर कहने के लिए दिए जाए आप इन्हीं दोनों देश का नाम लेंगे। तो जब हम यूएसए एंड यूके की बात करते हैं, जब इन देशों में भी बच्चों महिलाओं को जो सफरेज है, ठीक है, जो राइट टू वोट है, उन्हें बहुत बाद में दिया गया। इवन इंडिया में तो ये था बच्चों कि जब हमारा देश स्वतंत्र हुआ उसी वक्त हमने व्यवस्था कर ली थी और पहला जो आम चुनाव है, ठीक है, उसमें हमने प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष तरीके से कई सिद्धांतों को अपना लिया था। तो यहाँ पर हम एक अगला जो टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं वो क्या है बच्चों, वुमेन सफरेज, ठीक है। अब देखो वुमेन सफरेज की अगर हम बात करें, महिलाओं के लिए वोट, तो बेसिकली बच्चों सफरेज का मतलब क्या है, एक सफरेज मूवमेंट चलता है। सफरेज का मतलब क्या है, अर्थ क्या है, वोट देने का अधिकार, मीनिंग है इसका वोटिंग राइट, ठीक है, लिख लेना आप, वोट, वोट देने का अधिकार। ये जो सफरेज है उसका मीनिंग है, सफरेज को हिंदी में ही भी सफरेज ही कहा जाता है। A movement start in early twenty century, ठीक है, और यहाँ पर आप देखेंगे कि बेसिकली ये किससे संबंधित था बच्चों, बीसवीं शताब्दी की जब हम बात करेंगे यहाँ पर राइट टू वोट की बात होती है। और यहाँ पर जो इक्वलिटी की डिमांडिंग हो रही है ना वोट की, ये पुरुषों के लिए बात नहीं हो रही, ये महिलाओं के लिए बात हो रही है। सो दैट्स वाई हम इसे क्या कह रहे हैं, वुमेन्स सफरेज, ठीक है। सो यहाँ पर देखो बच्चों, राइट टू वोट की जब हम बात करेंगे तो हम देखेंगे कि जो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर था कब हुआ था। फर्स्ट अगर हम वर्ल्ड वॉर की बात करें तो आप देखेंगे कि जो मेनली जो मेल्स थे, ठीक है, जो पुरुष थे वो सारे कहाँ चले गए, युद्ध में चले गए। और जब सारे पुरुष युद्ध में चले गए, वहां पर फीमेल्स हैं, तो यहाँ पर अगर अब कुछ काम होता है, government बननी है, तो यहाँ पर महिलाओं से कहा गया ठीक है आप इनकी रिप्रेजेंटेटिव्स बन के वोट डाल दीजिए। और जब इन्होंने वोट डाला ना, तब लोगों को पता चला अच्छा ये योग्यता भी महिलाओं में होती है, ठीक है। एरोप्लेन भी जो है वह लड़कियां उड़ा सकती है, मैथ्स लड़कियों को आता है, शकुंतला देवी करके एक मूवी है, देखिएगा उसको, ठीक है। तो देखो मोटी आपको इस, इस एज में बच्चों जब आप तैयारी कर रहे होते हैं, आप मूवीज देखिए, लेकिन आप कोशिश कीजिए कि आप स्पोर्ट टाइप की, जैसे आप देखते हैं कि स्पोर्ट सानिया नेहवाल के ऊपर बनी है, मैरी कॉम पर बनी है, ठीक है, तो इस तरह की आप बायोग्राफी जो है या फिर जो मोटिवेशन टाइप की मूवीज है जो आपको, क्योंकि आपको अभी इसी भाव की जरूरत है, है ना, बाकी भाव की जरूरत नहीं है अभी। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि जब हम एबिलिटी की बात करेंगे बच्चों, योग्यता की बात करेंगे, कि यहाँ पर लोगों को ये पता चला कि महिलाएं जो है वह वोट दे सकती हैं, और इसके बाद यूके एंड यूएस जो देश है यहाँ पर महिलाओं को वोट दिया गया। और इसी से संबंधित है एक क्वेश्चन, आपको अरेंज करना है इसे क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में कि consider women suffrage struggle in the world, ठीक है, US, UK, India and Japan. क्या होगा इसका आंसर? देखो सबसे पहले अगर हम यूएस की बात करें, यूएस में बच्चों 1920 में ये अधिकार महिलाओं को दिया गया। यूके की जब हम बात करेंगे 1928 में दिया गया, और जब हम इंडिया की बात करेंगे 1950 में, पहले आम चुनाव में जो है वह अधिकार दे दिया गया था। और जापान को जो अधिकार है वो इंडिया के पहले दिया गया था, ठीक है। इस तरह से आपको याद रखना है, किसी बच्चे को मिल जाए तो बताना कि जापान को कब दिया था, ठीक है। तो यहाँ पर आपको याद रखना है वन टू का फोर। ये आपका क्या हुआ बच्चों, इसका ऑर्डर हो गया कि सबसे पहले जो है वह किस देश ने दिया, US, then UK, then Japan और फिर इंडिया। क्लियर है आपको? एक और क्वेश्चन फिर आपके लिए, ये क्वेश्चन है आपका मोनार्की फॉर्म ऑफ government से, राजतंत्र से, ठीक है।
तीन स्टेटमेंट है यहाँ पर, करेक्ट स्टेटमेंट आपको बताना है। फर्स्ट स्टेटमेंट है the monarch has the power to make decision and law but not to run the government. सम्राट के पास निर्णय और कानून बनाने की शक्ति होती है लेकिन सरकार चलाने की शक्ति नहीं होती। सेकंड है सम्राट के पास मामलों पर चर्चा करने के लिए एक छोटा समूह हो सकता है लेकिन अंतिम निर्णय की शक्ति सरकार के पास है। Monarchy have the small group of people to discuss matter but but the final decision making power remain with the monarch. Monarch has to explain their action of defend the decision they take. Monarch को अपने कार्यों की व्याख्या करनी होगी और अपने द्वारा लिए गए निर्णयों का बचाव करना होगा। सो, जब हमने टाइप्स ऑफ government में डेमोक्रेटिक की बात की थी, democratic government की बात की थी एंड मोनार्की की बात की थी, तो हमने हमने जाना था कि यहाँ पर चूंकि लोग चुन रहे हैं और अगर आपने बिजली बिल बढ़ा दिया, आपको एक्सप्लेन भी करना है, आपको डिफेंड भी करना है, बट राजा जो है वो सूली पर भी चढ़ा देगा लेकिन आपको व्याख्या उसकी नहीं करेगा, उसका मन है। ठीक है, फर्स्ट देखो, अगर वह राजा डिसीजन ले रहा है, कानून बनाने की शक्ति है अगर, सरकार चलाने की नहीं, अरे भाई ये भी शक्ति है, है ना, ये भी शक्ति है। सो यहाँ पर सेकंड भी रॉन्ग हो गया। थर्ड क्या है? थर्ड बिल्कुल सही है। जैसे कि आप देखते हैं कि फाइनल डिसीजन राजा ही लेगा लेकिन स्मॉल ग्रुप ऑफ पीपल जो है वह जरूर होगा, जैसे मंत्री जो होते हैं या उसके मेन जो हम कहते हैं कि मुख्यमंत्री जो उसके होते हैं ना, मुख्य वाला, मुख्य अलग है, चीफ मिनिस्टर की बात नहीं हो रही राज्य के। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि वह मैटर डिस्कस कर रहा है लेकिन उसको जो डिसीजन लेना है वह उसके लिए स्वतंत्र है। सो यहाँ पर करेक्ट पूछा था। चलो अब आ गया आपके लिए होमवर्क, 50 वर्ड में लिखना है। मुझे ऐसी उम्मीद है बच्चों कि आप इसको लिख लेंगे। अब काफी सारे बच्चों के मन में क्वेश्चन होगा कि मैम इसे चेक कैसे कराएं। देखिए मैं आप क्वेश्चन दे रही हूं आपको, अगर आप चेक नहीं भी कराएंगे, आप ईमानदारी से अपना कार्य कर रहे हैं, वो भी उस, उस, उसमें भी आपका डेवलपमेंट होगा, आपकी राइटिंग स्किल्स जो है वह डेफिनेटली बच्चों डेवलप होंगी। सो यहाँ पर देखो आज मैं आपके लिए लाई हूँ 7 क्वेश्चन, 50 वर्ड में लिख लीजिएगा या फिर 100 वर्ड में, जिसकी जितनी श्रद्धा है ना। सो यहाँ पर देखो government क्या है, सरकार क्या है, आप कुछ एग्जाम्पल साथ में रख सकते हैं। मैंने टॉपिक्स बनवाए हैं, समझाया है, क्वेश्चंस करवाए हैं, I think आप कर पाएंगे। कानून क्या होते हैं, लोकतंत्र क्या है, राजाशाही क्या है, चुनाव क्या है, प्रतिनिधि लोकतंत्र, representative democracy and universal adult franchise, सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार। स्क्रीनशॉट ले लो। सो आज की क्लास में हमने बात की, आपको होमवर्क जो दिया वो याद रखना है। दो तीन क्वेश्चन के आंसर नहीं बताए, दो क्वेश्चन के, ठीक है, वो आपको मुझे बताना है। क्वेश्चन नंबर ये 2 है और काफ़ी सारे क्वेश्चन हमने सॉल्व किए, democracy को लेकर हमने समझा, ठीक है। सो बेसिकली बच्चों आज की क्लास में हमने क्या बात की, government क्या है, लेवल ऑफ government क्या है, टाइप्स ऑफ government क्या है, एंड एक डेमोक्रेटिक जो government है वह क्या है, ठीक है। एंड इसके पहले बच्चों हमने बात की कि प्रियम्बल क्या है, कौन कौन से वर्ड है, आपका होमवर्क ये याद करना भी है। देखो जो जो मैं आपको होमवर्क दे रही हूँ ना, आप धीरे धीरे ये याद करते जाओ, आप इवन 15 डेज में देखना बच्चों आपको डेफिनेटली बहुत ज्यादा जो polity है वह आने लगेगी, काफी बेसिक्स आप इसका सीख जाएंगे। और इसको जब आप इसका स्टैंडर्ड जानेंगे ना, जब आप इसको लक्ष्मीकांत बाकी स्टैंडर्ड बुक से पढ़ेंगे, आपको ईजिली समझ में आएगा बच्चों, ठीक है। तो यहाँ पर देखो प्रियम्बल क्या है, पूरा याद करना, English वाले English में कर ले, हिंदी वाले हिंदी में कर ले, हाँ, और हिंदी English मत करना भाई, याद रखना कि यहाँ पर जो है आ, मैं specially for Hindi medium students के लिए मैं बोल दूं बच्चों, यहाँ पर देखो इसके जो आप अंग्रेजी के जो वर्ड है वो जरूर देख लेना, क्योंकि जब आप देखोगे कि UPSC में जो ट्रांसलेशन होता है समटाइम्स अगर कोई मिस्टेक होती है English वाला जो है वह माना जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर पंथ निरपेक्ष, लोकतंत्र, जो भी इंपॉर्टेंट वर्ड है उन सबका English देखेंगे आप सभी, आपके लिए होमवर्क है ये याद करना। सो, हमने आज government की बात कर ली, की element of a democratic government हम अपकमिंग क्लास में करेंगे बच्चों, जो कि आपकी मंडे को होगी। मैंने स्टार्टिंग में कुछ बच्चों के नाम लिए थे, प्रतीक है, धनराज है, <clears throat> निधि है ना, एंड प्रभात, आपकी भी जो बात है वह मानी गई है, हम केवल polity को लेकर ही चल रहे हैं। तो ये थी हमारी आज की क्लास जिसमें हमने किस चीज़ को लेकर समझा बच्चों, government को लेकर हमने बात की, ठीक है, सरकार क्या है इसको लेकर हमने बात की। I hope आप सभी को जो बुनियाद बैच है वह अच्छा लग रहा होगा। आप सभी के फीडबैक, आप सभी के कमेंट, आप सभी के सजेशंस हमारे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो आप अपने कमेंट्स जो है वह करते रहिए। और जो बच्चे आंसर लिख रहे हैं कमेंट में, आपके आंसर्स मैं देख रही हूँ, ठीक है। हम बहुत जल्दी एक सिस्टम डेवलप कर लेंगे कि आपको कमेंट में ही जो आंसर है वह दे दिया जाए, डोंट वरी। सो चलिए मिलते हैं हम अपनी नेक्स्ट क्लास में। आपको याद रखना है कि ये जो क्लास है बच्चों मंडे टू फ्राइडे है, ठीक है। सो सैटरडे संडे आपको जो क्लासेस है वह नहीं मिलेंगी, उस वक्त आप रिवीजन कीजिए, अपना होमवर्क कीजिए। ऑलरेडी मैं इतना ज़्यादा होमवर्क आपको दे देती हूँ कि अगर आप इसे ऑफलाइन क्लास सोचकर करें तब भी आपके लिए काफ़ी वर्क है करने को। सो चलिए मिलते हैं हम अपनी नेक्स्ट क्लास में। जो भी बच्चे upsc wallah यूट्यूब चैनल पर नए हैं वो सब्सक्राइब कर लेंगे, वीडियो अच्छी लगे तो बच्चों लाइक ज़रूर कीजिए। एंड NCERT का इंपॉर्टेंस, कुछ बच्चों के अभी भी कल की क्लास में मैसेज थे कि मैम ये NCERT कैसे पढ़नी है, कौन सी NCERT इंपॉर्टेंट है, प्लीज़ लिस्ट बता दीजिए। तो ऑलरेडी वीडियो अवेलेबल है ना NCERT की इंपॉर्टेंस की, उसको देख लो। चलिए सो मिलते हैं हम अपनी नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए बच्चों पढ़ते रहिए। Thank you, thank you so much.